तो ये है वीवो का V27 और भाई इसमें आ गया है एक नया अपडेट और उसमें आ चुका है आपको मिलेगा डायनेमिक आइलैंड जो कि अभी तक का वीवो का सबसे बड़ा अपडेट है, काफी अच्छा है। ये हम बाद में बात करेंगे और इस वीडियो में हम बात करने वाले इस Vivo V27 के पांच प्रोज और पांच इसके जो कॉन्स है वो देखेंगे और थोड़ा सा मैं रिव्यू दूंगा, अपना अपना एक्सपीरियंस बताऊंगा कि ये फोन को मुझे यूज करते हुए छह महीने हो चुके हैं और ये फोन कैसा काम कर रहा है वो सारी चीज हम इस वीडियो में करने वाले। सबसे पहले अगर मैं आपको एक चीज दिखाऊं जिसका डायनेमिक आइलैंड है वो काफी नेक्स्ट लेवल का अपडेट है। ये हम बाद में बात करेंगे कि कैसे मेरे में ये अपडेट आ गया, कैसे आया, सब कुछ बाद में बात करने वाले हैं। सबसे पहले जो मैं स्टार्ट करूंगा वो करूंगा मैं इसके फोन के कौन से, मतलब इसमें जो पांच खराबियां हैं इस फोन की वो बताऊंगा, उसके बाद जो पांच अच्छाइयां जो पांच प्रोज है वो बात करेंगे। वीडियो नेक्स्ट लेवल का होने वाला है, चलते हैं सीधा वीडियो पर। तो सबसे पहला जो हमको देखने को मिला है इस फोन में वो है प्रॉब्लम जो है वो हीटिंग की। आप जानते हो ये फोन हीट होता है और इसका जो हीटिंग है उसको हम फिक्स नहीं कर सकते, कुछ भी कर ले, फोन को पटक दे, तोड़ दे, कुछ भी कर दे, मतलब हीटिंग फिक्स नहीं हो सकती। यहाँ पे हीटिंग होती है और हीटिंग से काफी प्रॉब्लम भी है, काफी लोगों को प्रॉब्लम है, काफी लोगों को नहीं है। लेकिन अभी विंटर का टाइम चल रहा है और यहाँ पे प्रॉब्लम उतना हीटिंग का नहीं है, लेकिन गर्मियों का टाइम आते ही ये फोन फिर से आग होने वाला है। बाकी हीटिंग तो इसमें है। हाँ, अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट पॉइंट पर। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है इसका कैमरा। कैमरा काफी नेक्स्ट लेवल है, लेकिन इसमें पॉइंट भी है, काफी मतलब दिक्कतें भी हैं। वो ये है कि अगर आपका फोन हीट होता है तो उसमें आपके जो फोन का कैमरा है वो लैग आता है, मतलब यूआई कैमरे की वहां पे लैग आपको देखने को मिलेगा। और ये लैग जो है मुझे बहुत पर्सनली मतलब बहुत ही खराब लगा है। वीवो के V27 में स्टार्टिंग से ही ये प्रॉब्लम थी, मतलब कि नया फोन लोगों ने खरीदा तब भी मुझे कमेंट आते थे कि यहाँ पे लैग काफी ज्यादा कैमरे में देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे लैग को अभी फिक्स नहीं किया गया है और मुझे लगता है कि ये फिक्स होगा भी नहीं, क्योंकि अब मुझे नहीं लगता। अब आ गया है इसका V29 जो कि मेरे पास है, V29 Pro वो भी मेरे पास है, सारे फोन है, सबका रिव्यू लाएंगे, लेकिन अभी जो इसका है ये करते हैं। अगला पॉइंट इसका है यूआई। आप जानते हो यूआई जो इसका अच्छा है, काफी अच्छा कलर ओएस के साथ आता है, काफी अच्छा है, लेकिन वहां पर भी आपको जिटर लैग, मतलब अगर पूरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो मैं बताऊं वो है हीटिंग की। हीट ये फोन होता है तो इसका जो यूआई वो भी लैग करेगा, कैमरा भी लैग करेगा, फोन हीट तो होता ही है, तो सारी प्रॉब्लम्स की हीटिंग से, लेकिन हीटिंग होने की वजह से काफी ज्यादा प्रॉब्लम्स इस फोन में आने लगती है। तो यहाँ पे ये सारी चीजें मतलब यूआई बेस का थोड़ा बहुत कहीं कहीं लैग करता है। और अपडेट के साथ मुझे लगता है कि हाँ अगर इसको फिक्स करना है तो एक बड़े अपडेट आने की जरूरत है। वो अपडेट आएगा Android 14 में, और मुझे ऐसा लगता है कि पर्सनली वो Android 14 में ही इसको फिक्स किया जा सकता है, बाकी इसको फिक्स नहीं किया जा सकता है किसी भी कीमत पर। चलते हैं अपने चौथे पॉइंट पर। चौथा पॉइंट है इसकी बैटरी। हाँ, बैटरी में दो प्रॉब्लम है। एक जो मैं बताऊं अपना रियल एक्सपीरियंस, मुझे जो इसका बैटरी बैकअप मिला है वो सात से आठ घंटे का मिला है। मतलब कि हार्ड यूज अगर करा है मैंने, जो बैटरी ड्रेन टेस्ट किया था उसमें मुझे मिला था छह से साढ़े छह घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम, मतलब फुल डे का बैकअप आपको मिलता है अगर आप नॉर्मल यूज करते हो। यहाँ तक कि 40-30% आपका रात में बचा भी रहेगा बैटरी। लेकिन इसमें एक और ऑडियंस है जिसको प्रॉब्लम बहुत ज्यादा है, वो है वीवो के कुछ यूजर्स हैं जिनको इसमें हैवी बैटरी ड्रेन, मतलब मतलब बहुत ज्यादा बैटरी ड्रेन मिल रहा है। और इसको कैसे फिक्स करें ये भी मुझे समझ में नहीं आता, क्योंकि वीवो के एक फोन और दो टाइप की प्रॉब्लम, एक में तो नेक्स्ट लेवल काम करता है बैटरी, लेकिन दूसरी प्रॉब्लम काफी ज्यादा बैटरी ड्रेन की भी इशू आ रहा है। तो यहाँ पे मैं एक चीज बोलूंगा कि वीवो को ये दो चीज मतलब मतलब कि यहाँ पे काफी प्रॉब्लम है। और मैं अपना बताऊं, कुछ लोग को प्रॉब्लम है, कुछ लोग को नहीं है, लेकिन जिनको प्रॉब्लम है मैं समझ सकता हूं कि बैटरी प्रॉब्लम होने से क्या दिक्कत होती है। बाकी मेरा जो यूनिट है काफी सही चल रहा है। अब चलते हैं अपने आखिरी पॉइंट पर, जो कि इसके दिक्कतों में से एक है और इसके कॉन्स में से एक है, वो ये है ब्राइटनेस। फोन काफी अच्छा है, डिस्प्ले काफी अच्छा है, कलर्स काफी अच्छे निकलते हैं, कोई प्रॉब्लम डिस्प्ले में नहीं है। अब तो यहाँ पे एक आई और अब तो यहाँ पे एक डायनेमिक आइलैंड भी आ गया, बाकी बात करेंगे बाद में। हाँ, इसका जो ब्राइटनेस है वो लो होता है, और अगर आप डे लाइट में यूज करते हो, धूप में यूज करते हो, ज्यादा यूज करते हो, वहां पे वो होता है हीट, और हीट होने के बाद उसमें होती है ब्राइटनेस डाउन। और ब्राइटनेस डाउन से ऐसा नहीं है कि ब्राइटनेस डाउन, पहले, पहले मुझे ऐसा फील होता था कि ब्राइटनेस डाउन होने के बाद थोड़ा सा मुझे लगता था कि लैग कम होता था, लेकिन अब ऐसा फील होता है कि ब्राइटनेस डाउन होने के बाद भी मतलब लैग हीट होगा तब वो ब्राइटनेस को डाउन करता है, लेकिन उससे कोई फर्क नहीं पड़ता ब्राइटनेस डाउन होने से। तो यहाँ मैं इस ब्राइटनेस डाउन को दूंगा जीरो नंबर, मतलब किसी काम का ये ब्राइटनेस डाउन नहीं है। लेकिन यहाँ पे ब्राइटनेस डाउन होने की वजह से एक प्रॉब्लम ही बनती है, मतलब वहां से कोई फिक्स भी नहीं हो रहा प्रॉब्लम, और वहां पे एक और प्रॉब्लम ऐड हो गई है ब्राइटनेस वाली। तो क्या आपको भी ब्राइटनेस वाली प्रॉब्लम है, या जितने मैंने कॉन्स बताए वो आपके फोन में? बाकी अब हम बात करते हैं इस फोन के प्रोज से, जो कि ये फोन को एक नेक्स्ट लेवल तक पहुंचा सकता है। बाकी ये फोन तो आप जानते हो काफी ज्यादा बिकने वाला फोन है, और वीवो का जो V29 से पहले V27 का मोस्ट सेलिंग स्मार्टफोन भी रह चुका है, जो कि एक नेक्स्ट लेवल की चीज थी। लेकिन अब आ चुका है V29, उसका भी रिव्यू हमने किया है, डिटेल रिव्यू, और 15 दिन यूज करने के बाद उसका रिव्यू किया था। आगे और भी उसके रिव्यूज आएंगे, लेकिन अभी की बात है, चलते हैं हम इसके प्रोज पर। सबसे पहला जो इसमें सबसे बेस्ट चीज मुझे लगती है इस फोन की, वो है इसका कैमरा और फ्लैश ऑन होता है। तो इसका कैमरा आपको बहुत नेक्स्ट लेवल मिलता है। वीडियोस वगैरह बनाओगे तो वहां पे काफी अच्छी वीडियोस निकलती है। लेकिन जो सबसे नेक्स्ट लेवल चीज इसमें है वो है इस फोटो, और जो फोटो है वो है पोर्ट्रेट में, वो भी टू एक्स। टू एक्स पर जब आप इससे फोटो लेते हो, इतनी लाजवाब फोटो आती है कि मुझे मतलब ऐसा लगता है कि भाई ये फोन से लिया गया है या डेढ़ दो लाख के डीएसएलआर से लिया गया है। फोटो की क्वालिटी जो है वो काफी अच्छी होती है, कलर टोन काफी अच्छे होते हैं, और जो उसका बुके होता है, जो बैकग्राउंड में ब्लर होता है, वो काफी लाजवाब होता है। तो यहाँ पे मैं इसका पोर्ट्रेट फोटो में टू एक्स को नेक्स्ट लेवल बोलूंगा। अब बात करते हैं हम इसके डिस्प्ले से। डिस्प्ले की बात करें, डिस्प्ले आपको इसमें बहुत ही लाजवाब मिलता है, मतलब डिस्प्ले से आपको कभी शिकायत नहीं होने वाली है। अगर आप वीडियोस वगैरह देखते हो या आप यूट्यूब वगैरह देखते हो, आप कहीं भी यूज करते हो, वहां पे जो कलर्स निकलते हैं वीडियो में वो बहुत ही नेक्स्ट लेवल के होते हैं। तो डिस्प्ले में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, डिस्प्ले नेक्स्ट लेवल का है। और ब्राइटनेस अगर इंडोर आप यूज करते हो, वहां पे इंडोर में तो इसकी ब्राइटनेस कभी भी लो नहीं होती है, और यूट्यूब वगैरह देखने के बाद तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं। तो डिस्प्ले को मैं ओवरऑल नेक्स्ट लेवल का ही बोलूंगा। तीसरी सबसे बेस्ट चीज जो इस फोन की मुझे लगी है वो है इसका डिजाइन। डिजाइन आपको बहुत ही सही मिलता है, मतलब आपको कर्व्ड डिस्प्ले तो उसमें फ्रंट में देखने को मिलता ही है, वो भी जो इसका बेजल्स हैं वो भी बिल्कुल ना के बराबर है। डिस्प्ले बहुत ही सही है, 6.78 इंच का डिस्प्ले है, एमोलेड है, 120 हर्ट्ज है, तो वहां पे कोई प्रॉब्लम आपको स्क्रॉल डाउन वगैरह करने में नहीं होने वाली है। लेकिन यहाँ पे इसका जो डिस्प्ले है, इसका जो डिजाइन है, ये डिजाइन जो है धूप में जाने के बाद बिल्कुल कलर चेंज कर लेता है, जो कि मुझे सबसे अच्छा लगता है और ये फोन को एक अलग लुक देता है। मतलब अभी तक वीवो में ही ये फीचर आया है, क्योंकि अभी तक ये कॉन्सेप्ट सिर्फ वीवो के फोन में है, वो भी वी सीरीज में, ओप्पो वगैरह में नहीं है ये कलर चेंजिंग वाला जो कि इसमें है। तो इसको ये डिजाइन इसका इसको नेक्स्ट लेवल का पहुंचाता है। बाकी इसका जो कैमरा बम्प वगैरह है वो भी काफी अच्छा है। फोन काफी पतला है, अगर मैं दिखाऊं आपको, फोन काफी पतला है, तो इसके वजह से भी ये काफी नेक्स्ट लेवल का जाता है। तो डिजाइन भी ओवरऑल काफी अच्छी है। चौथी सबसे बेस्ट चीज मुझे इसकी लगती है वो है, क्योंकि आप फोन अगर करते हो, कॉलिंग वगैरह काफी ज्यादा करते हो, यहाँ पे आपको एक बहुत ही सही फीचर मिलता है, वो है इसका कॉल रिकॉर्डिंग का। आप जानते हो दूसरे फोन में आप रिकॉर्डिंग करोगे तो सामने वाले को वो चिल्ला चिल्ला के बता देगा कि यहाँ पे रिकॉर्डिंग हो रही है, रिकॉर्डिंग। तो इसमें ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसमें सिर्फ जाके अपना डायलर चेंज करना है सेटिंग में और वहां पे रिकॉर्डिंग ऑन होगी, सामने वाले को पता भी नहीं चलेगा। ये सबसे अच्छी चीज है। रिकॉर्डिंग के मामले में काफी अच्छा है ये। वीवो, ओप्पो और सैमसंग ये तीनों काफी नेक्स्ट लेवल काम करते हैं रिकॉर्डिंग को लेकर। बात करते हैं अपना सबसे बेस्ट जो कि इस पे अपडेट आया है डायनेमिक आइलैंड वाला, वो आप देख सकते हो उसमें डायनेमिक आइलैंड का ऑप्शन आ गया है। और ये अपडेट काफी सही है, मतलब वीवो के वी ट्वेंटी नाइन में भी ऐसा नहीं आया, लेकिन ट्वेंटी सेवन में आ गया। लेकिन एक रियलिटी बताऊं, ऐसा कुछ नहीं आया है। ये अगर मैं बताऊं आपको, ये एक थर्ड पार्टी ऐप का काम है और काफी सही से इसने डायनेमिक आइलैंड दिया, क्योंकि क्योंकि आईफोन 15 आया हुआ है तो उसका थोड़ा सा असर तो Vivo V27 यूजर्स को, एंड्रॉयड यूजर्स को भी होना चाहिए, जैसा कि मैंने कर दिया है। तो आप भी कर सकते हो इस ऐप को और ये आपको डायनेमिक आइलैंड वाला फीचर ही दे देगा आपके डिस्प्ले पे, जैसा कि आईफोन्स में होता है। काफी सही है। पांचवा जो इसका अगर बोलूंगा तो ये ओवरऑल मैं बोल देता हूँ, पांचवा फीचर जो है इसका सबसे बेस्ट, वो ओवरऑल काफी अच्छा फोन है, बस हीटिंग को छोड़ दे, काफी सही ये काम करता है। वीडियो अच्छा लगा हो, चैनल अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, लाइक कमेंट भी कर सकते हो। मिलते हैं किसी और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।